हेलो दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो हम लोग जानने वाले हैं Ranchi university common courses third के बारे में, ठीक है, जो आपका है health and wellness yoga education sport and fitness, ठीक है। इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है एमसीक्यू क्वेश्चन, उसके बारे में जानेंगे कि किस प्रकार का एमसीक्यू क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है, कि योगा से पूछा जाता है, health and wellness से पूछा जाता है, कि किससे पूछा जाता है और किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। हम लोग जानते हैं कि इसमें किस प्रकार का एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए क्वेश्चन वन है आपका कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान कौन है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम जो है उसका कप्तान कौन है, तो आंसर क्या हो जाएगा? हरमनप्रीत कौर। राइट आंसर हो जाएगा हरमनप्रीत कौर। बिल्कुल सेम आपका क्वेश्चन उसी तरह से दूसरा भी पूछेगा कि हॉकी का जादूगर के नाम से किसको जाना जाता है। आंसर क्या हो जाएगा? मेजर ध्यानचंद को। क्वेश्चन क्या था आपका कि हॉकी का जादूगर किसको कहा जाता था, तो हॉकी का जादूगर किसको कहा जाता था? मेजर ध्यानचंद को कहा जाता था, ठीक है। इसके आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में लिखा हुआ है फुटबॉल खेल कितने समय का होता है, मतलब फुटबॉल का जो खेल है ना वो कितने समय के लिए होता है, ठीक है। वो जो है आपका नब्बे मिनट के लिए होता है, जिसमें से पैंतालीस पैंतालीस मिनट जो है प्रत्येक टीम को मिलता है। दो, दो भाग में बढ़ते हैं ना वो लोग, तो दोनों ग्रुप को पैंतालीस पैंतालीस मिनट मिलता है गोल करने के लिए। अब जैसे इसके आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है ना आपका, देखिए यहाँ पे आमीन आ गया है। क्वेश्चन क्या था नेक्स्ट आपका कि विटामिन डी का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है, ठीक है। तो क्वेश्चन आपका है विटामिन डी वाला, ठीक है, कि विटामिन डी का जो सबसे अच्छा स्रोत है वो कौन सा है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सूर्य का प्रकाश। अब जैसे इसके आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा आपको कि भारत की राष्ट्रीय खेल क्या है, भारत की राष्ट्रीय खेल क्या है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? हॉकी। भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको पूछा है कि आधुनिक फुटबॉल खेल का जन्मदाता देश कौन है, मतलब अभी जो फुटबॉल खेला जाता है उसका जन्मदाता कौन है, ये कहाँ से स्टार्ट हुआ था, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? इंग्लैंड। ये कहाँ से स्टार्ट हुआ था? इंग्लैंड से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आपका है सूर्य नमस्कार कितने आसनों से मिलकर बना हुआ है, मतलब सूर्य नमस्कार जो किया हुआ वो कितना, उसमें कितना आसन होता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? बारह आसनों से मिल करके, ठीक है, बारह आसन मिल करके वो सूर्य नमस्कार होता है, ठीक है।
देखिए अभी आप लोग को ये इंपॉर्टेंट, ये एमसीक्यू बताया जा रहा है इंपॉर्टेंट, ठीक है। और आप लोग को बता दिया जा रहा है कि आप लोग को अगर किसी भी चीज़ का प्रॉब्लम होता है तो आप लोग कमेंट करें कि भैया इस चीज़ में प्रॉब्लम है तो सर इस चीज़ में प्रॉब्लम है, आपको बता दिया जाएगा। क्योंकि आप लोग को बोला गया था semester 1 Ranchi University का जितना भी प्रॉब्लम है आप लोग को इस ये कॉमन कोर्सेज थर्ड में उसमें वो आपको सॉल्व कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को अगर कहीं दिक्कत होता है तो कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोग को इससे जुड़ा हुआ सारा न्यूज़ मिलता रहे। अब बढ़ते हैं इसके अगला क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 8 है आपका कि हड्डियों में तथा दांतों में किस तत्व की आवश्यकता है। मतलब हड्डी जो है, हड्डी और दांत को मजबूत करने के लिए किस चीज़ का ज़रूरत पड़ता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? कैल्शियम तथा फास्फोरस। कैल्शियम तथा फास्फोरस से क्या होता है? हड्डी और दांत क्या होते हैं? मजबूत होते हैं, ठीक है। देखिए उसी के आगे आपका है नेक्स्ट क्वेश्चन कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है। मतलब मान लीजिए कि मनुष्य शरीर जो है, मनुष्य शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो सबसे बड़ा अंग कौन सा आपका त्वचा है, क्या कि ये पूरा बॉडी में फैला हुआ रहता है, ठीक है। लेकिन ये बाहरी है, बाहरी तरफ से, ठीक है। लेकिन आंतरिक में कौन क्या होता है? तो आंतरिक में क्या हो जाएगा? लीवर। क्या हो जाएगा? लीवर, ठीक है। Question number ten, question number ten में लिखा हुआ है योग शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है। मतलब योगा जो है उस शब्द का उत्पत्ति किस भाषा से हुआ है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? संस्कृत भाषा से। क्या हो जाएगा? संस्कृत भाषा से। क्वेश्चन नंबर 11 और लास्ट ये जो एमसीक्यू है, देखिए क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है कि वर्ष 2020 में ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ किया गया था। मीन्स क्वेश्चन है कि 2020 में जो ओलंपिक खेल हुआ था उसका आयोजन कहाँ हुआ था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? टोक्यो में। कहाँ हुआ था? टोक्यो में हुआ था, ठीक है। अब देखिए इसके आगे जानेंगे ना कि प्रमुख खेल मतलब कौन सा कौन सा प्लेयर है और वो कौन सा मतलब जो नाम बोला जाएगा ना वो किससे जुड़ा हुआ है। तो पहला आपका सचिन तेंदुलकर, इसको अधिकतर हर लोग, हर एक लोग जानते होंगे सचिन तेंदुलकर को, ठीक है। ये, ये किससे जुड़ा हुआ, कौन सा खेल से जुड़ा हुआ, क्रिकेट से जुड़ा हुआ, ठीक है। इसको मास्टर ब्लास्टर भी कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद जो आपका नाम आता है एम एस धोनी, ये ब्रांड है आपका, ठीक है। इसके बारे में सब लोग जानता है एम एस धोनी के बारे में। ये कौन है? क्रिकेटर है जिसको माही के नाम से जाना जाता है, माही भाई। इसके आगे देखिए लिखा हुआ मिल्खा सिंह। मिल्खा सिंह कौन था? एक धावक है, ठीक है। धावक मतलब रनिंग करने वाला, दौड़ने वाला, ठीक है। और इस, इसके नाम पे मूवी भी बना हुआ है। इसको फ्लाइंग सिख कहा जाता था, उड़ने वाला। फ्लाइंग मतलब क्या था? उड़ना, मतलब ये बहुत जल्दी दौड़ के ख़त्म कर लेता था इसीलिए, ठीक है। आगे लिखा हुआ सुनील छेत्री। सुनील छेत्री जो है ये फुटबॉलर है, भारत का क्या फुटबॉलर है, ठीक है। आगे लिखा हुआ नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा कौन है? भाला फेंकता है ये, मतलब भाला फेंक का कार्यक्रम करता है, खेल करता है ये, ठीक है।
अब देखिए इसके आगे हम लोग जानेंगे ना कि देश जानेंगे और राष्ट्रीय खेल जानेंगे। मतलब मान लीजिए कौन सा कौन सा देश है, कौन सा देश में कौन सा कौन सा राष्ट्रीय खेल होता है, ठीक है। जैसे भारत है तो भारत का कौन सा है, हॉकी है, ठीक है। तो वैसे जानेंगे दूसरा देश का राष्ट्रीय खेल क्या है। तो पहला आपका पहला नंबर पे आ गया आपका भारत, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है, हॉकी है। फिर दूसरा में आपका भूटान, भूटान का क्या है, तीरंजा तीरंदाजी, ठीक है। फिर इंडोनेशिया, इंडोनेशिया का क्या हो जाएगा, बैडमिंटन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बैडमिंटन, ठीक है। फिर फोर में आपका आ जाएगा श्रीलंका, आप बोलेगा श्रीलंका का क्या है तो क्या हो जाएगा, वॉलीबॉल हो जाएगा। फिर आपका चाइना का पूछेगा, चीन का, तो चीन का क्या हो जाएगा, टेबल टेनिस, क्या हो जाएगा, टेबल टेनिस, ठीक है। फिर इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया का दोनों का सेम है, ठीक है, क्या है, क्रिकेट, क्या है, क्रिकेट। फिर उसके आगे है फ्रांस, जर्मनी, इटली और इजरायल, ये चारों का जो है ना राष्ट्रीय खेल क्या है, फुटबॉल है, क्या है, फुटबॉल। इसके बाद जो लास्ट में आपको पूछा जाता है अमेरिका, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है, तो अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है आपका, बास्केटबॉल है, क्या है, बास्केटबॉल। देखिए ये आप इसमें जो था ये क्वेश्चन में हम लोग सारा एमसीक्यू क्वेश्चन जान गए, ठीक है। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन यही सब क्वेश्चन से पूछा जाता है, ठीक है। तो अगर आपको कहीं कोई दिक्कत हुआ होगा तो कमेंट पे, कमेंट वाला बॉक्स में आप कमेंट करें कि भैया यहाँ पे प्रॉब्लम है, इस चीज़ को बता दिया जाए, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को बढ़िया से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।